और ये जो काम कर रहे हैं ये यानी सीनियर्स को अलग करने का, एक तरीके से कांग्रेस को और let down करने का। भाऊ, आप इतने अनुभवी पत्रकार हैं, हालांकि इस विषय पर पहले भी बातचीत हो चुकी है। जो सीनियर हैं, जो कांग्रेस को बचाना चाहते हैं, जो कांग्रेस को लेकर के चिंतित हैं, उनके सामने रास्ता क्या बचा है?
क्या आप, आप सीनियर्स की बात कर रहे हैं तो भी इतिहास हम देख सकते हैं, हिस्ट्री में क्या हुआ है। देखिए, जब ये सब लोग जो उस समय के सीनियर्स थे उनको हटा दिया इंदिरा जी ने, नए लड़के यंग लोग अंतुले थे हमारे, बहुत सारे लोग, देवराज अर्स थे, ऐसे लोग सामने लाए गए। लेकिन इंदिरा जी ने जब उसके बाद इकहत्तर का चुनाव जीता और बड़ी बड़ी भारी संख्या में जीता तो वो सीनियर्स वापस आ गए थे। कितने बचे थे? हमारे यशवंतराव चौहान थे, एक एक करते, मोरारजी देसाई हो, सका पाटिल हो, अतुल्य घोष हो, मेरा ख्याल चंद्रभान गुप्ता हो, ऐसे गिने चुने लोग हम छोड़ दे तो बाकी सब लोग इंदिरा जी के साथ आ गए थे। खुद संजीव रेड्डी चले गए थे, ब्रह्मानंद रेड्डी चले गए थे। अगर तुम जीतते हो, देखिए इंदिरा जी की हिस्ट्री अगर रिपीट करनी है तो ये देखना पड़ेगा कि इंदिरा जी क्यों जीत गई थी, क्योंकि उन्होंने चुनाव जीते थे और दिखाया था कि मेरे नाम पर चुनाव जीता जाता है। क्या RahulGandhi के पास वो क्रेडिबिलिटी है? हम देख रहे हैं 2013 से लेकर आज तक एक चुनाव RahulGandhi ऐसा नहीं दिखा सकते कि भाई ये मेरे कारण जीता है। विधानसभा का हो, लोकसभा का हो, एक भी चुनाव कांग्रेस ऐसा नहीं दिखा सकती कि RahulGandhi हो या प्रियंका गांधी हो, इनके नाम पर, उनके चेहरे पर जीता गया, जो इंदिरा जी ने जीत के दिखाया था। अगर वो चीज हो जाती तो ये सब जो नाराज बैठे सीनियर कांग्रेस लीडर से, वो नाक रगड़ कर, घुटने टेक कर इनके पास वापस आ जाते, बोले हमारी गलती हो गई, बोल देते। जो इंदिरा जी के साथ हुआ था, इंदिरा जी के साथ हुआ था, जगजीवन राम की बेटी ही मीरा कुमार थी ना, मीरा कुमार बीजेपी में भी गई थी, वापस आ गई। क्यों आ गई? क्योंकि सोनिया गांधी अगर जीत लेती है तो सब वापस आ सकते, लेकिन सोनिया गांधी अब चुनाव जीत नहीं रही है, उन्होंने बेटे को आगे किया। और दूसरे की बात छोड़ दो, आप अपनी जगह, इंदिरा जी रायबरेली से हारी थी, संजय गांधी अमेठी से हारे थे, लेकिन तीन साल में वहीं से बड़ी भारी संख्या में वोट लेकर फिर से जीत गए थे। लोग इसलिए उनके पास वापस आ गए, इसलिए वापस आ गए थे।
और इनकी हालत देखो, ये तो इतनी बड़ी बड़ी बातें करते हैं, वो जो 80 के चुनाव से जो सीटें जीत कर आए, अमेठी 80 से लेकर एक आध दूसरा जो गांधी परिवार नहीं था उस वक्त छोड़कर अमेठी तो कांग्रेस जीतती आई है, सोनिया गांधी ने जीती है, RahulGandhi ने, राजीव गांधी ने, अरुण नेहरू ने, तो आप वही सीट गवा बैठे तो आपको सीनियर क्यों कीमत देंगे, क्यों देंगे? जैसे मैंने बोला उस डॉलर की नोट जो थी वो बोले आपके पास रखो, मुझे नहीं चाहिए, जहां उसके एक नोट के तीन सौ रुपए मिलते वहां चलाओ, मेरे दुकान पर नहीं चलेगी।
<laughs>
तो ये जो कांग्रेस के नेता कार्यकर्ता सपोर्टर भी है वो नाराज इसलिए कि जो नोट सोनिया उनके हाथ में दे रही है वो चलने वाली नोट नहीं है।
भाऊ, एक दूसरा सवाल इसी से जुड़ा हुआ ये मैं जानना चाहता हूँ, अपवाद तो हम छोड़ देते हैं, कुछ-कुछ राज्यों में अपवाद चल रहे हैं, पर जो वंश पर आधारित पार्टियां हैं उनका अब डिक्लाइन है, लोग उसको रिजेक्ट कर रहे हैं, और जो डेमोक्रेटिक तरीके से अपना फंक्शन कर रही हैं, जो परफॉर्म करके दिखा रही हैं, जो जन अपेक्षाओं को पूरा करने की दिशा में सीरियस दिखाई देती हैं, उन पार्टियों को, उन नेताओं को ही अब सेवा का मौका दिया जा रहा है।
हम पिछले दस साल से देखें तो एक बात सामने आ रही है कि लोग खिचड़ी सरकार नहीं चाहते, खिचड़ी सरकार नहीं चाहते। तो हमने देखा ममता हो, जयललिता हो या दूसरी पार्टी एक, एकदम से बदल देते, लेकिन वो पार्टी सत्ता में आ सकते इस ढंग से मेजोरिटी दे देते। हमने महाराष्ट्र में देखा 2014 में बीजेपी और शिवसेना को इस ढंग से संख्या दे दी नंबर कि वो मिलकर ही सरकार बनाए। पवार साहब गलत ढंग से किसी के तोड़कर पवार या कांग्रेस सरकार ना बनाए, इसी ढंग से संख्या दी थी। अब पिछले चुनाव में भी जब शिवसेना बीजेपी साथ थी उनको क्लियर मेजोरिटी दी थी, क्लियर मेजोरिटी। तो अगर इन्होंने तोड़कर मोड़ मोड़कर बनना, उसकी कीमत तो शिवसेना को यहाँ भुगतनी पड़ेगी और क्लियर कट बीजेपी को मेजोरिटी मिलेगी। अब हम बंगाल देखते तो बंगाल में जो कांग्रेस और लेफ्ट का फ्रंट बना उसको लोगों ने वोट नहीं दिया, खत्म कर दिया। बीजेपी को दो नंबर की पार्टी बना दी है। अगर अगले जो साल अगला चुनाव आने तक बीजेपी ढंग से अपोजिशन का काम करेगी तो बीजेपी बंगाल में सत्ता में आ सकती है, मेजोरिटी ला सकती है। आज उनको प्रोबेशन पर रखा है, ट्रायल में रखा है, ये हमें समझना चाहिए। देखो राजस्थान हो, छत्तीसगढ़ हो, मध्य प्रदेश हो, कांग्रेस को लोगों ने चुन कर दिया क्योंकि वही एक अल्टरनेटिव था।
वसुंधरा या जो वहां के चीफ मिनिस्टर बीजेपी के थे वो भी मनमानी अगर करेंगे तो लोग नहीं सहेंगे। लोगों ने बता दिया है, छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ तो तीन-तीन बार बीजेपी ने जीता था, फिर भी लोगों ने हराया। लेकिन हराते वक्त लोगों ने एक बात देखी कि भाई अल्टरनेटिव पार्टी एक ही है, एकजुट से एक अक्खी पार्टी है, कोई खिचड़ी नहीं है, खिचड़ी नहीं है। तो लोग आहिस्ते आहिस्ते टू पार्टी सिस्टम, द्विपक्षीय व्यवस्था लोग अपने आप ला रहे हैं, ऐसा दिखाई देता है।
जी, जी।
और पार्लियामेंट का चुनाव देखो ना, हम तो सुनते थे एक साल से कि मोदी तो हारने वाला है, एनडीए को भी बहुमत नहीं मिलेगा, लेकिन मिला। जिस राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में बीजेपी ने सत्ता गंवाई थी, वहां की नियरली ऑल सीट बीजेपी को मिल गई पार्लियामेंट। क्यों? क्योंकि सरकार कौन बनाने वाला है इसका हमें चॉइस करना है। मतदार ये समझ चुका है कि मुझे चुनना क्या है, मुझे गवर्नमेंट बनानी है। और गवर्नमेंट तब बनती है कि जब कोई एक बड़ा बड़ी पार्टी ताकत से चुनकर आएगी।
जी, जी।
ठीक है, आज वो आएगी और गलतियां करेगी, नेक्स्ट टाइम उसको निकाल पर फेंक देंगे। ये अब वोटर समझ गया, मतदाता समझ गया। दुर्दैव हमारा ये कम नसीब ये है कि हमारे पत्रकार, मीडिया या जो एनालिस्ट है, पॉलिटिकल एनालिस्ट है, वो समझ नहीं पा रहे कि हमारा वोटर कितना मैच्योर हो चुका है, मैच्योर हो चुका है। तो इसलिए जो कुछ हो रहा है वो अच्छे के लिए हो रहा है। डेमोक्रेसी इसी ढंग से कुछ अभी देखो, ये सब नाटक चंद्रा बाबू ने किया था, खत्म हो गए, खत्म हो गए। जगन रेड्डी, अब जगन रेड्डी जिस ढंग से जीत रहे हैं तो उनको पांच साल का समय दिया है, अगर गलत करेंगे तो वहां कोई अल्टरनेटिव पार्टी टीडीपी होगी नहीं, क्योंकि टीडीपी को काम ही नहीं करना है। तो शायद बीजेपी अगला चुनाव बड़ा अपोजिशन बनकर आंध्र में सामने आ सकती है, तेलंगाना में भी बीजेपी आ सकती है। तो लोगों ने, मतदाताओं ने तय किया है कि पांच साल के लिए बार-बार सरकार ना बदले, इसी ढंग से वोटिंग पैटर्न बनाएंगे।